जब हम अपनी स्थिति की बात करते हैं कि हम पृथ्वी पर कहाँ हैं, तो पृथ्वी पर हम ट्रोपोस्फीयर में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं और ये जो ट्रोपोस्फीयर है वो वायुमंडल में किस प्रकार से व्यवस्थित है यह निर्भर करता है पृथ्वी के गुरुत्वीय बल पर। तो पृथ्वी के गुरुत्वीय बल के द्वारा ही ये संबंधित है और इस प्रकार वो बंधी हुई है गुरुत्वीय बल से कि ये हमारे लिए एक रक्षात्मक कवच की तरह भी कार्य करती है। जो सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणें होती हैं उनसे हमारा बचाव करती हैं। तो वायुमंडल में जो एक लेयर है जहाँ पर हानिकारक किरणों का अवशोषण होता है या हानिकारक किरणें पृथ्वी तक आसानी से नहीं पहुँच पा रही हैं, यहाँ पर कई सारी गैसेस होती हैं जिसमें oxygen gas, nitrogen, carbon dioxide और जल वाष्प, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो गैस का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व है। इस पूरे अध्याय में हम मुख्य रूप से गैस के गुणों के बारे में पढ़ेंगे, गैस से संबंधित कुछ नियमों के बारे में पढ़ेंगे और द्रव के कुछ गुणों के बारे में जानेंगे। जब हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था आयनन ऊर्जा, परमाणु त्रिज्या, आयनिक त्रिज्या, ये सारी चीज़ें किसी एक परमाणु से संबंधित थी और इस पाठ में हम द्रव्य की अवस्था के बारे में पढ़ेंगे। जैसे हम आकर्षण बल के बारे में पढ़ रहे हैं, ऊष्मीय ऊर्जा के बारे में पढ़ रहे हैं और इस पर कैसे निर्भर करता है द्रव अवस्था और गैस अवस्था और उसके कौन-कौन से नियम हैं। तो परमाणु के गुणों की जब बात होती है तो वहाँ पर आता है इलेक्ट्रॉन बंधुता, आयनन ऊर्जा, परमाणु त्रिज्या और आयनिक त्रिज्या, साथ-साथ में ऋण विद्युता। ये सारी चीज़ें जो है एक सिंगल परमाणु से रिलेटेड गुण हैं। और यहाँ पर हम बात करते हैं पूरे अणु की, अणुओं के समूह की, परमाणुओं के समूह की, आयनों के समूह की और उससे संबंधित जो अवस्था है उस पर हम चर्चा करेंगे। पूरे आवर्त सारणी में जो गैसेस हैं उसकी जो संख्या है वो 11 है। ये देखिए यहाँ पर पूरे आवर्त सारणी में केवल 11 ही गैस पाए जाते हैं, जिसमें पूरा जो अक्रिय गैस है हीलियम, नियॉन, ये तो पूरा अक्रिय गैसों की श्रेणी है। इसके अलावा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, ये सारी गैसेस होती हैं। ऊष्मीय ऊर्जा के द्वारा जो गलनांक है वो किस प्रकार से प्रभावित होता है, तो गलनांक डिपेंड करता है कि ठोस के लिए जो अंतराणविक आकर्षण बल का मान है अणुओं के मध्य वो किस प्रकार का होता है और गलन के दौरान जो अंतराणविक आकर्षण बल को तोड़ने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा कितनी है और ठोस के जो क्रिस्टल जालक हैं उसमें पैकिंग किस प्रकार से होती है।
तो ये तीनों चीज़ें जो है वो डिपेंड करता है कि किसी भी ठोस के लिए गलनांक क्या होगा। तो जब हम आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक के गलनांक की तुलना करते हैं तो आयनिक यौगिक के लिए जो गलनांक का मान है वो अधिक होता है, क्योंकि आयनिक यौगिक में जो आयन्स है उनके मध्य उच्च आकर्षण बल कार्य करता है, उनके मध्य एक क्रिस्टली संरचना है और उसमें जो पैकिंग है अणुओं आयनों के मध्य बहुत ही स्ट्रांग होती है, तो इसलिए उसका गलनांक का मान भी अधिक होता है। जबकि सहसंयोजक यौगिक में इस प्रकार से कोई आकर्षण बल प्रबल नहीं होता है, बंध होता है, साझेदारी से बनता है बंध, लेकिन जो बंध की प्रबलता है वो आयनिक बंध की अधिक होती है। और हम यहाँ पर गलनांक की जब बात करते हैं तो गलनांक भी एक टेम्परेचर होता है जिस पे किसी भी पदार्थ का जो ठोस रूप है और उसी पदार्थ का जो द्रव रूप है, दोनों की जो वाष्प दाब है वह साम्य अवस्था पर होता है। या हम इसे परिभाषित करेंगे तो गलनांक वह स्थिर ताप होता है जिस पर पदार्थ की ठोस एवं द्रव अवस्था दिए गए दाब पर साम्यावस्था में होती है। तो जिस तापमान पर ठोस एवं द्रव के लिए जो वाष्प दाब है वह समान होगा, वही तापमान उस पदार्थ के लिए गलनांक बिंदु होता है। क्वथनांक की जब हम बात करते हैं तो क्वथनांक वह तापमान होता है जिस पर कोई भी द्रव उबलना प्रारंभ होता है। तो जब किसी भी द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है उसे हम क्वथनांक कहते हैं। और ये दोनों चीज़ें भी जो है ऊष्मीय ऊर्जा से प्रभावित होती हैं। अब हम गैसीय अणुओं के कुछ गुणों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम इसकी समांगी प्रकृति को जानेंगे। जब हम गैस के अणुओं की कल्पना करते हैं तो देखते हैं कि गैस के अणुओं का जो संगठन है वो पूरे भाग में एक समान रहता है। ये समांगी प्रकृति के होते हैं, होमोजिनस होते हैं। और आकृति और आयतन की जब बात करते हैं तो ना तो इसकी आकृति निश्चित होती है, ना ही इसका आयतन निश्चित होता है। लेकिन यदि गैस को किसी पात्र में इकट्ठा कर लिया गया है तो वह गैस उस पात्र के आयतन के आकार को ग्रहण कर लेता है, या हम कहते हैं कि इस पात्र के आयतन के जितना आयतन ही इस गैस का आयतन होगा। गैस के द्वारा दाब भी उत्पन्न किया जाता है। गैस को जब एक पात्र में इकट्ठा करके रखा जाता है तो पात्र की दीवारों से ये गैस के अणु टकराते हैं और पात्र की दीवारों से जब ये टकराते जाते हैं तो यहाँ दाब उत्पन्न करते हैं। और जैसे जैसे तापमान में वृद्धि होगी तो गैस का दाब भी बढ़ता है, क्योंकि जैसे जैसे तापमान बढ़ाएंगे तो गतिज ऊर्जा का मान बढ़ता है और गतिज ऊर्जा के मान के बढ़ने के कारण इन अणुओं के इस पात्र से टकराने की जो दर है वो भी बढ़ेगी और जब ये टकराएंगे उतना ज़्यादा यहाँ पर प्रेशर उत्पन्न होता है। गैस के अणुओं में विसरण का भी गुण होता है। ये आसानी से बिना किसी बाह्य कार्य के, बिना किसी बाह्य सहायता के आपस में विसरित हो सकते हैं और ये आपस में फैलकर मिश्रित होने का इसमें गुण बहुत अधिक पाया जाता है।
संपीड्यता की बात होती है तो गैस के अणुओं के मध्य जो दूरी है वो बहुत अधिक है, उनके मध्य जो गैप है वो भी बहुत अधिक है, तो ये आसानी से संपीड़ित भी किए जा सकते हैं। गैस के अणुओं का जो घनत्व है वो बहुत कम होता है। द्रवित होने की जो शक्ति होती है, प्रत्येक गैस का जैसा हमने देखा कि एक निश्चित टेम्परेचर होता है जिसे हम क्रांतिक तापमान कहते हैं। क्रांतिक ताप से अधिक ताप पर दाब बढ़ाकर गैस का द्रवण किया जा सकता है। तो यहाँ क्रांतिक ताप को टीसी से दर्शाया जाता है। अगला हम देखेंगे कि गैसों के कौन-कौन से गुण हैं जो मापे जाने वाले होते हैं। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे द्रव्यमान। तो किसी भी गैस का जो द्रव्यमान है वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। यदि हम एक खाली पात्र लें, उसमें गैस है, खाली पात्र लें और उसमें उसका वेट ले लें और उसमें हम गैस भर दें और फिर उसका वेट ले लें, और दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वही उस गैस का द्रव्यमान होगा। यहाँ पर जब गैस के द्रव्यमान की बात होती है तो मोलों की संख्या से भी हम इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसा मोलों की संख्या के लिए सूत्र होता है कि ग्राम में द्रव्यमान और आणविक द्रव्यमान, तो जब हम मोलों की संख्या को लिखेंगे तो small M upon capital M, तो स्मॉल एम यहाँ पर मास को बताता है और कैपिटल एम मॉलिक्यूलर मास को बता रहा है। तो यहाँ पर भी हम द्रव्यमान से मोलों की संख्या को रिलेट कर सकते हैं। तो प्रत्येक जो गैस है उसके एक मोल में जो अणुओं की संख्या होती है वो एवोगाड्रो संख्या के बराबर होती है, जिसे हम एन से दर्शाते हैं या एन ज़ीरो से भी कई जगह दर्शाया जाता है, एन ए से भी दर्शाया जाता है। तो ये मान होता है six point zero two three into ten to the power twenty three. तो प्रत्येक गैस के एक मोल में जो अणुओं की संख्या है वो six point zero two three into ten to the power twenty three के बराबर होता है। आयतन की बात करते हैं तो गैस का जो आयतन होता है वो पात्र के आयतन के बराबर होगा, जिसे हम लीटर या मिलीलीटर में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यदि लीटर या मिलीलीटर को सेंटीमीटर क्यूब के रूप में भी हम रिप्लेस कर सकते हैं, या यदि एक मिलीलीटर है तो हम उसे वन सेंटीमीटर क्यूब के रूप में लिख सकते हैं, और यदि एक लीटर है तो उसे ten to the power three centimetre cube के रूप में भी लिखा जा सकता है। दाब की जब बात करते हैं तो जैसा हमने देखा कि गैस के जो अणु हैं पात्र की दीवार पर लगातार टकराते रहते हैं और दाब उत्पन्न करते हैं। तो प्रति इकाई क्षेत्र पे जो अणुओं की टक्कर होती है उससे जो उत्पन्न बल है वही गैस का दाब कहलाएगा। तो यदि पात्र की दीवारों पर जितने भी गैस के अणु हैं वो आपस में टकराते हैं तो उनके द्वारा उस पात्र की दीवार पर लगाया गया जो बल है और पात्र का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है, दोनों का अनुपात होगा गैस का दाब। तो गैस का दाब बराबर पात्र की दीवारों पर गैस के अणुओं द्वारा लगाया गया बल बटा पात्र का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो इस तरह से हम गैस के दाब को कैलकुलेट कर सकते हैं। जो गैस का दाब है, इसे हम न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर या एक पास्कल, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर को हम एक पास्कल के बराबर नाप सकते हैं और दाब के लिए जो एसआई मात्रक है वो पास्कल के रूप में लिया जा रहा है या न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर के रूप में लिया जा सकता है। तापमान की जब बात करते हैं किसी भी गैस के लिए तो किसी भी पदार्थ की जो उष्णता की मात्रा है वही तापमान होती है। और जब हम तापमान का जो मापन है वो डिग्री सेंटीग्रेड के रूप में या फिर केल्विन के रूप में किया जाता है तो इसे minus two seventy three degree centigrade या फिर ज़ीरो केल्विन, जिसे हम परम शून्य तापमान भी कहते हैं, उस रूप में कैलकुलेट कर सकते हैं। गैसों का जो आयतन है, गैसों के आयतन की तुलना में जो टेम्परेचर और प्रेशर की सामान्य स्थितियाँ प्रयुक्त की जाती हैं, जिसे हम आ, कहते हैं नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर। तो नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर में जो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है उसे 273.15 केल्विन के रूप में कैलकुलेट किया जा सकता है। यहाँ पर एनटीपी और एसटीपी दो अलग-अलग शब्द आते हैं, दोनों लगभग एक जैसे ही हैं, नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर या स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर। तो गैस का जो आयतन होता है वो तापमान और दाब को परिवर्तित करने पर बदलता रहता है, क्योंकि तापमान बढ़ाने पर जो आयतन है वो बढ़ेगा गैस का और दाब बढ़ाने पर गैसों का जो आयतन है वो कम होता है। तो दाब और ताप दोनों से ही आयतन प्रभावित होता है। तो गैसों के आयतन की तुलना हेतु जो ताप और दाब है उसकी सामान्य जो परिस्थितियां हैं उसे हमें लेनी होती है और ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड या जिसे 273.15 केल्विन के रूप में व्यक्त किया जा सकता है और यदि दाब व्यक्त करते हैं तो वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर या 760 मिलीमीटर पारे के रूप में और या फिर 760 टॉर के रूप में लिया जाता है। और यदि कंबाइंड रूप से इसे लेंगे पास्कल के रूप में 101.325 केल्विन पास्कल के रूप में भी इसे लिया जा सकता है। तो ये सारे जो टेम्परेचर प्रेशर हैं इसे हम नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर या स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर के रूप में कैलकुलेट करते हैं। तो आगे इस अध्याय में जो भी हम न्यूमेरिकल वगैरह पढ़ेंगे उसमें ये सारी चीज़ें भी काउंट होती हैं। यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरह का यूनिट किसी न्यूमेरिकल में यूज़ हो रहा है। नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर को जानना बहुत आवश्यक है। यदि हम गैस के आयतन की बात करते हैं तो 22.4 लीटर या इस तरह से 22,400 मिलीलीटर के रूप में इसके आयतन को कैलकुलेट किया जाता है।